अनिल जी गुद्वानिंग दिपान्शू गुद्वानिंग अनिल जी जो पसंदीता शेर आज है वो अनंतराज लिमिटेड है यह कंपनी मुझे पता है आपने भी रेक्मेंड किये लेकिन इस कंपनी का सबसे बड़ा डिफ्रेंसेटिंग फैक्टर ही है कि रियल एस्टेट और डेटा सेंटर के बिजनस में है और कल डिसेंबर 20 को बोर्ड मीटिंग है फ्रेश कुआईपी फंड्स के लिए ऐसा माना जा रहा है कि बहुत बड़े एचनाई इन्वेस्टर इसमें निवेश करने वाले है और सबसे बड़ी बात कंपनी के फंडमेंटल बहुत स्ट्र में री रेटिंग का पोटेंशल सिग्निफिकेंट है तो मुझे लग रहा है कि एटलीस नेर टर्म में एक साढ़े तीनसो तीनसो साट का टागेट प्राइस कमफर्टबली पॉसिबल है कल खराब बजार में करीबन 297 का प्राइस पर प्राइस पी यह क्लोज हुआ है तो य यहां से मुझे लग रहा है कि 23-23.50 का टागेट परेस अगले 6-12 में में पॉसिबल है तो कमिंस और अनंत राज यह दो स्टॉक पिक्स मेरी करफ लग रहा है कि देखिए का सन फार्मा हमको काफी पसंद है लाज कैप में लेकिन दूसरी एक फार्मा कंपनी है जहां पे हम ह पिरामल फार्मा है तो हमको लग रहा है कि 125-26 में अगर स्टॉक मिलता है तो इसको खरीदना चाहिए अगले साल-देड़ साल के लिए हमको लग रहा है कि आउट्लुक काफी पॉसिब अगले तीन-चार साल में ग्रोथ पोटेंशल काफी सॉलिड है और इनका जो फ्रेंचाइज है पीजा हाट और KFC मुझा लग रहा है कि जिस प्रकार का ग्रोथ आउटलेट्स वो लगाने म अगले दो-तीन साल में अगले दो-तीन साल में बहुत अच्छा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा मेरी क्लियरली जैसे-जैसे आउटलेट्स बढ़ेंगे स्केल बढ़ेगी तो ओविसली इनका जो एकोनॉमी ऑफ स्केल है वो इनो ऑपरेशन में आएगा प्लस कोवेड के लिए काफी प्रोब्लम थी क्योंकि जादातर ओनलाइन बिजनस से ही इनको बिजनस आता था तो मेरी कहाल से लंबी अगदी के लिए किसी को अगर साल-देर साल की नजरे से लिना है तो डेफिनिटली अच्छा एट्रेक्टिव प्राइस है बट शौट तम में नहीं बट जरूर रिस्क रवर्ड अच्छा बन से लिए बिल्कुल डिपांशू का पी नसी इंफ्रा में पहले भी ओर्डर बुक काफी अच्छी थी एग्जिविशन भी काफी इनका स्ट्रॉंग था मेरी क्याल से यह जो नया ओडर है इसे और थोड़ा सा सेंटिमेंटल बूस्टर स्टॉक को मिलेगा मेरी ख्याल से कंस्ट्रक्शन स्पेस में काफी अच्छा काम हो रहा है और यहां पर यह काफी लीडिंग प्लियर है तो मेरी क्याल से इस लेविल से अगर कोई खरीबता है तो अच्छा रिस्क बाट बन सकता है तो डेफिनेटली पोट्पोलियो में थाइरो केर है मेरे ख्याल से शॉट टम में तो तेजी आ सकती है लेकिन अगर यह मामला थोड़ा सा और सिर्यास होता है और और थोड़े दिनों और हफते में आते हैं तो मेरे ख्याल से ट्रक्शन ऐसी कंपनीज में जादा देखने को मिलेगा मेरे क्याल से यह तो शुरु स्टॉक्स की बात करें तो देखे सारे रेल स्टॉक्स पिछले एक साल में बहुत तेजी पकड़े हैं लेकिन टेक्स्माइक और रेल हमको अभी भी लग रहा है काफी अट्रेक्टिव है स्टॉक करीवन एक सो सतर पच्चतर चल रहा है अभी दो दिन पहले इनको करीवन ए तो यहां से मुझे लग रहा है तो यहां से मुझे लग रहा है टेक्स्माइको आपको 225-230 का एक निर्टम का टागेट सकता है रिलेटिवली अगर हम जुपिटर वैगन और टिटागर की बात करें तो उस पॉंट अभी उसी यह रिलेटिवली सस्ता है और विजिबिटी 41-42 रुपीज पर रेक्मेंट की थी हम वो लग रहा है कि तीसरे जिमाही नॉर्मली कंपनी के लिए बहुत बढ़िया आती है क्रिस्मस, न्यू यर, शादिया मेरी ख्याल से यह एक ऐसा कॉर्टर होता है कंपनी के लिए और सबसे बड़ी बात कंपनी ने सेप्टेंबर त मेरी ख्याल से करेंट लेवल से काफी अच्छा रिस्क रॉट बन सकता है अगर आपका नजरिया 6-12 मेने करीबन 75-80 रूपय का टागेट प्रैस लेकर यहां पर खरीदी करिए, मुझे लगता है नौपर भी शॉर्टर बड़ अगले सालवर का नजरिया कोई लेता है तो अ 55-80 रूपय से करें